मैं राजस्तान में आया हूँ, मैं ज्यादा पॉलिटिक्स करना नहीं चाहता था, मगर अब उन्होंने पॉलिटिक्स की सुरुआत कर दी, मुझे भी मद्बूर कर दिया, अमारे दिलिब भाई जरा भोले बाले व्यक्ति है, इपको का संबेलन था, कल मुझे फोल्डर बेद दिया, मैंने कहा भी ये फोल्डर मत रखना, बढ़ना, असो गहलो नाराज हो जाएंगे, तो दिलिब भाई ने पूछा, कि फोल्डर में क्या ऐसा है, कि असो गहलो चीड जाएंगे, मैं बताऊँ आपको क्या था, जानना है भाईयों क्या था अंदर, एप फोल्डर का कलर, वो डायरी का कलर, लाल रंग का था, अब दिलिब भाई को फ़ला मालूम नहीं है, कि आजकर गहलो च साब, लाल डायरी से बहुत डर रहे हैं, क्यूं डर रहे हैं पला, जरा बताऊ तो राजस्तान वालो, डायरी का आगे का कलर लाल है, अंदर काले कारणा में छिपे हुए, और वो करोड़ा रूपिये का ब्रश्टाचार का कच्चा चिट्टा, वो लाल डायरी के अंदर हैं, और मैं घहलोज साब को कहने आया हूँ, एक चंद लोग बेच कर नारे लगाने से कुछ नहीं होता, जरा भी सर्म बची है, तो लाल डायरी के मुद्दे पर, इस्तिपा देकर चुनाव के मैदान में आईये, हो जो हो जाए दो दो हाई, माता हो, भाई हो, बेनो, एक कॉंग्रेस सरकार थी, और उस वक, कॉंग्रेस सरकार ने किसानों के लिए कुछ नहीं किया, भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार ने किसानों के लिए धेर सारे काम किये, और धेर सारी योजनाए लौंच की, और हर किसान को 6,000 रूपिया आज भारतिय जन्ता पार्टी दे रहे, और इसके साथ धेर सारे कुछी रूण के काम, फसल विमा के काम भी किया है, कॉंग्रेस की सरकार थी, किसान बजेट 22,000 करोड था, कितना था, जोर से बोलो कितना था, 22,000 करोड मोदी जी ने 6 गुना बढ़ा कर, एक लाग 25,000 करोड करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है,